हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में और गणित के Prime Time में। ये जो सीरीज़ है ये आपको ऑलमोस्ट रोज रात में नौ बजे मिलता है। अब तक हमने काफ़ी सारे चैप्टर्स कर लिए हैं, उनतीस क्लासेस हो चुकी है, ऑलमोस्ट पाँच चैप्टर हमने कर लिया है। ये छठा चैप्टर है Compound Interest. टोटल मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एक सौ बीस तक वीडियोस आएंगी, तो ये कह लो कि पच्चीस परसेंट सिलेबस आप लोगों का कंप्लीट हो गया है। I hope आपने पीछे की वीडियोस देख लिए हैं। अगर आप बिल्कुल नए हो तो मैं बता दूं आपको हमारे चैनल के बारे में। हमारा जो चैनल है ये MATHS और Reasoning का कंप्लीट सिलेबस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहा है। अभी हम MATHS कर रहे हैं, थोड़े दिन में Reasoning फिर से स्टार्ट करेंगे। मैंने स्टार्ट किया था पर वीक एक वीडियो, लेकिन हो नहीं पा रहा है। लेकिन हम ऐसा करेंगे कि हर आ, महीने में कम से कम तीन चैप्टर कवर कर पाएँ। मैं इस तरीके से फ्रेम करूँगा, but give me some time. As मेरे स्टूडेंटों को पता है मैं अभी एक लिगामेंट इंजरी से गो थ्रू कर रहा हूँ, तो I hope आपने पीछे की वीडियोस देखी है और बिल्कुल लाइन से देखी है, तभी फायदा होगा। कोई भी क्लासेस मिस मत किया करो। जो Compound Interest है अभी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ पाँच से छः वीडियोस आएंगी, वीडियोस कम या ज़्यादा हो सकता है। सिंपल इंटरेस्ट के लिए मैंने पाँच कहा था, लेकिन चार ही वीडियोस आई। जो पांचवी वीडियो थी उसमें पांच क्वेश्चन ही थे सिंपल इंटरेस्ट से, बाकी Compound Interest से रिलेटेड थे, तो इसलिए मैंने सोचा पहले कंपाउंड कर लेता हूँ और इसी में मैंने उन क्वेश्चनों को भी ऐड कर दिया है। तो आज से हम Compound Interest स्टार्ट करने वाले हैं। आपको एक वीक में फोर चार के करीब क्लासेस मिलेगी। आप मतलब चार से पाँच, रोज एक वीडियो डालना थोड़ा टफ हो जाता है because कि मैं ऑलरेडी, आपको पता है अभी CHSL का जो मॉक है मैं उसका सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आप में से बिल्कुल कोई नया है तो मैं आपको बता दूं इस मॉक के बारे में। ये एक ई मॉक है, बेसिकली आप लोग जाके इस पे मॉक दे सकते हो। दो हज़ार चौबीस की भी तैयारी कर रहे हो या पच्चीस की भी तैयारी कर रहे हो ना, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाओ डाउनलोड करो, अपने आप को रजिस्टर्ड करो। CGL CHSL दोनों के तीन तीन मॉक फ्री में मिलेंगे। और अभी मैं बता रहा हूँ ये कल तक के लिए है, कल तक के लिए, कल नहीं बढ़ेगा। फादर्स डे पे है ये इनका आया था, उनतीस रुपये में मिल जाएगा आपको। उनतीस रुपये में उनचास सॉरी साठ मॉक है, उन उनतीस रुपये में साठ मॉक, एक साल की वैलिडिटी, कई बार दे सकते हो। तो अगर आपने नहीं लिया है ना तो जाओ ले लो इसे, बाद में पछताओगे। इसी चीज़ के लिए आपको ज़्यादा पे करना पड़ेगा। उनतीस रुपये का है और इसका सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड करता हूँ। और उसके लिए ई मॉक करके, ई मॉक बाय अभिनव करके यूट्यूब चैनल है, जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वो भी डाउनलोड कर लेना। क्लासेस की पीडीएफ के लिए टेलीग्राम पे कनेक्ट हो जाओ और मुझसे जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो जाओ, ठीक है। आप लोग जब पढ़ते हो, कोई भी क्लासेस वगैरह लेते हो, तो क्लासेस लेते हुए अगर फोटोज़ वगैरह डाल हो मुझे भी टैग कर देना, ठीक है, ताकि मैं भी तो देखूँ कोई बच्चे पढ़ वढ़ भी रहे हैं नहीं पढ़ रहे हैं, मुझे टैग कर देना, फिर मैं भी अपनी स्टोरी पे लगा दूंगा उसे। चलो स्टार्ट करते हैं। सीधा क्वेश्चन पे कैसे आ जाएं भैया, थोड़े कंसेप्ट भी तो सीखना है ना। चलो बैक जाते हैं और एक पेज ओपन करते हैं। अब देखो Compound Interest क्या होता है। हमने सिंपल इंटरेस्ट कर रखा है, हमने सिंपल इंटरेस्ट कर रखा है, ओके, I hope आपने वो देख लिया है। आज हम करने वाले हैं Compound Interest. तो देखो Compound Interest को हिंदी में, एक तो Compound Interest को हिंदी में कहते हैं।
जैसे compound interest, okay, compound interest, इसको हिंदी में हम बोलते हैं चक्रवर्ती ब्याज। क्या बोलेंगे इसको हम हिंदी में? चक्रवृद्धि ब्याज या चक्रवर्ती ब्याज, ऐसे ही बोलते हैं। बेसिकली सिंपल इंटरेस्ट और Compound Interest में क्या फर्क है? सिंपल इंटरेस्ट जैसे तुमने सौ रुपए लिया और दस परसेंट देना है, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट देखो ऐसे वर्क करता है, सौ रुपए लिया आपने, आपको दस परसेंट देना है। पहले साल आपने दस रुपए दिया, अगले साल भी दस रुपए दे दिया, अगले साल भी दस रुपए दे दिया, इस तरीके से आपको हर साल देना है। ये किसमें है? ये सिंपल इंटरेस्ट है। लेकिन जब आप Compound Interest के बारे में बात करते हो ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले साल इस सौ का दस रुपए इंटरेस्ट दो, दे दिया आपने। अब क्या करो, इस दस का भी इंटरेस्ट, पहले साल तो आपने दस रुपए दे दिया, ठीक है। जब दूसरे साल के बारे में बात करोगे तो इस सौ का इंटरेस्ट तो दोगे ही दोगे दस रुपए, ठीक है। अब आपको इसका भी इंटरेस्ट देना है, कितना रुपए? दस का दस परसेंट कितना होता है? एक रुपए, ठीक है। अब देखो जब आप अगले साल जाओगे तो अगेन देखो सौ का तो इंटरेस्ट दे ही रहे हो, सौ का इंटरेस्ट तो दे ही रहे हो दस रुपए, ठीक है। फिर आपको इस दस और दस बीस का भी इंटरेस्ट देना पड़ेगा और इस एक का भी इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो बेसिकली Compound Interest इस तरीके से वर्क करता है। अगर Compound Interest देखा जाए तो यहां से आ जाएगा तैंतीस रुपए जीरो वन, ओके, एक का दस परसेंट, एक का दस परसेंट, सॉरी वन होता है, ठीक है, thirty three point one rupees. तो कुल मिला के अगर मैं तीन साल में सिंपल इंटरेस्ट देखूं तो तीस रुपए आया है, लेकिन Compound Interest कैसे आया है? तैंतीस रुपए दस पैसे। तो आज हम यही निकालना निकालना सीखेंगे, कैसे निकालते हैं। अगेन मैं आपको जो तरीका बताऊंगा बिल्कुल उसी तरीके से करना है, ठीक है। हालांकि अगर आप तरीका देखो तो तरीका ये होता है, इसमें ना हम अमाउंट निकालते हैं। क्या निकालते हैं? अमाउंट निकालते हैं, यानी कि जो इंटरेस्ट लगने के बाद जो टोटल पैसे आते हैं ना वो निकालते हैं। उसका फॉर्मूला होता है पी वन प्लस में आर अपॉन में हंड्रेड की पावर एन, ठीक है। यहाँ पे जो पी है वो बेसिकली आपका मूलधन है, ठीक है। जो आर है वो आपका रेट है यानी दर, और जो टी है सॉरी एन है वो नंबर ऑफ ईयर्स है, कितने साल के लिए लिया गया है। मूलधन का मतलब है प्रिंसिपल। ये फॉर्मूला है, बट हम फॉर्मूले का यूज शायद बहुत कम करेंगे या ना के बराबर करेंगे। आप ये समझ लो ना के बराबर ही करेंगे, करेंगे लेकिन कम करेंगे, ठीक है। तो I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आपका ये हमने क्या किया है, क्लियर है ना? बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अब देखो आपको ना इस तरीके से नहीं करना है, ठीक है, मतलब इस वाले तरीके से नहीं करना, इस वाले तरीके से करना है, ठीक है। दो तरीके बताने वाला हूं मैं Compound Interest निकालने का। देखो कैसे निकालोगे आप।
जैसे कि आपको मान लो आपसे पूछा जाता है हजार रुपए का, हजार रुपए है आपका प्रिंसिपल, ठीक है, रेट दे रखा है से दस परसेंट, ओके, टाइम दे रखा है टू ईयर, कितना साल दे रखा है? टू ईयर। तो बताओ कंपाउंड Compound Interest कैसे निकालोगे? तो बिल्कुल ना आपको टेबल बनाना सीखना है। देखो कैसे टेबल बनाओगे। सबसे पहले देखो हजार का कितना परसेंट है, दस परसेंट है, तो पहले साल कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा? सौ रुपए। कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा? सौ रुपए। अगले साल कितना इंटरेस्ट दोगे? अगेन ये सौ रुपए तो देना ही देना है, अब इस सौ का भी दस परसेंट देना है यानी दस रुपए। तो दो साल का Compound Interest कितना आ गया? दो सौ दस रुपए। अगर आपसे हजार का दस परसेंट के दर से दो साल के लिए Compound Interest पूछेगा तो क्या लिखोगे आप? दो सौ दस रुपए। अगर यही दो के बदले तीन साल होता तो सब करेंगे, कंपाउंड क्वार्टरली, ईयरली, मंथली सब कर लेंगे, ट्रिक से करेंगे, तरीका बता दूंगा कैसे करना है, आराम से कर लोगे, डरना नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। एक एक चीज, और आज ही सीख जाएंगे सारी चीजें, सारी चीजें आज से सीख, आज ही सीख जाएंगे, कल से हम अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। अगर यही तीन साल के लिए होता तो देखो कैसे करते हैं हम, हजार का पहले साल इंटरेस्ट कितना होगा? सौ रुपए। ये तो कोई दिक्कत नहीं है ना। अगर फर्स्ट ईयर देखो, इसको ऐसे देखो कि पहले साल हमें क्या इंटरेस्ट देना है, फर्स्ट ईयर हमें क्या इंटरेस्ट देना है यहां लिखेंगे, फिर हम लिखेंगे सेकेंड ईयर क्या इंटरेस्ट देना है, फिर हम लिखेंगे थर्ड ईयर कितना इंटरेस्ट देना है, ओके। ऐसे कितने भी साल निकाला जा सकता है, बट हम मैक्सिमम मान के चलते हैं तीन साल, इससे ज्यादा Compound Interest के क्वेश्चंस नहीं आते हैं। तो पहले साल देखो हजार का दस परसेंट कितना? सौ रुपए। क्लियर है? पहले साल हजार का दस परसेंट सौ ईयर, सौ रुपए। अब जब दूसरे साल की बात करेंगे ना तो देखो इस हजार पे तो सौ रुपए देना ही देना है, लेकिन इस सौ का भी तो इंटरेस्ट देना है ना, कितना? दस रुपए। क्लियर है? हमने क्या किया, इस हजार का इंटरेस्ट दे दिया है सौ रुपए और फिर इस सौ का इंटरेस्ट दिया है दस रुपए। समझ रहे हो? अगर मैं तीसरे साल के बारे में बात करूं ना तो देखो अगेन हजार का हजार ये तो देना ही देना है सौ रुपए। अब आपको क्या करना है, समझना इस चीज को, ये सौ और ये सौ, इस दो सौ का भी तो देना है ना, तो दो सौ का कितना होगा? बीस, दस परसेंट निकाल रहे हैं ना, तो दो सौ का बीस परसेंट बीस, फिर इस दस का भी तो देना पड़ेगा ना, एक। समझ में आया क्या किया हमने? सिंपल सी बात है, जब दूसरे साल की बात करोगे तो दूसरे साल में इसको इंटरेस्ट दिया, तीसरे साल में आपको इन तीनों का इंटरेस्ट देना है, इन तीनों का ही देना है, इसका तो देना ही देना है, इन तीनों का भी देना है। बेसिकली Compound Interest का मतलब ही यही होता है कि ब्याज पर भी ब्याज मिल रहा है, ठीक है। तो बेसिकली आपने क्या किया, सौ को सौ तो दे दिया, मतलब हजार का सौ तो दे दिया, फिर इस दो सौ को भी बीस दे दिया। बाकी आप ये भी कर सकते हो कि सिंपल यहां जो भी अमाउंट होगा उसका डबल कर देना, ठीक है, यहां जो भी अमाउंट होगा उसका डबल कर देना और फिर दस का दस परसेंट एक। कोई दिक्कत? ये थर्ड ईयर के लिए है। अगर आपसे फोर्थ ईयर के लिए कहता तो, अगर चार साल के लिए कहता तो आएगा नहीं, बट आ तो सकता ही है ना। मान लो हाफ ईयरली कह दे चार साल के लिए, फिर दो साल के लिए।
तो अपन आज जो है ना, मतलब आप ये सोच लो चार साल तक का करेंगे, ठीक है। First year, second year, third year और फोर्थ ईयर। देखो पहले साल हजार का दस परसेंट सौ, ये सौ हर साल होगा, ध्यान रखना, ये सौ हर साल ही होगा, तो इसमें कोई चेंज नहीं करना, ठीक है। फिर क्या करना है, इस सौ का दस परसेंट दस, कोई दिक्कत। अब क्या करना है, यहाँ पे दस का बीस कर देना और यहाँ पे तीस कर देना। समझ रहे हो क्या किया मैंने, जो भी यहाँ इसका इंटरेस्ट आया है ना, जैसे सौ का इंटरेस्ट कितना आया था, दस ना, दस बीस तीस, क्लियर है। अगले आगे बढ़ाते तो चालीस लिख देते, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब देखो दस का दस परसेंट कितना होता है, एक ना, दस का दस परसेंट एक, फिर यहाँ पे तीन कर देना, जो भी यहां लिखोगे उसका थ्री टाइम्स। क्यों किया है थ्री टाइम्स, तो एक बात बताओ, ये तीस रुपए किसका इंटरेस्ट था इन तीनों का, ये तीन रुपए पता है किसका इंटरेस्ट है, दस प्लस बीस, तीस का दस परसेंट तीन, अब एक का दस परसेंट पॉइंट वन, तो कुल मिला के चार साल का इंटरेस्ट इतना हो जाएगा चार सौ, ये तीस बीस पचास दस साठ तीन और पॉइंट वन। अब अगर आपसे पूछा जाए कि सिंपल इंटरेस्ट और Compound Interest का डिफरेंस क्या है, ये है डिफरेंस नौ रुपए दस पैसे। कैसे किया नौ रुपए दस पैसे, देख लो, ये तो सिंपल इंटरेस्ट है ना, पहली वाली लाइन सिंपल इंटरेस्ट है और ये सारे क्या है, ये इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट है, तो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट ये नौ रुपए दस पैसे कमा लिया। इस तरीके से क्वेश्चंस करना होता है, ठीक है। I hope clear होगा, ठीक है। एक तरीका और है जो बहुत ईजी है और जो हम बार बार एग्जाम में यूज करने वाले हैं, I hope ये आपका क्लियर होगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लेना, चार साल का बता दिया मैंने, ठीक है। इतने तक का वीडियो काट के ना एक छोटा सा वीडियो मैं डाल दूंगा, ताकि ना जो लोग पूरी क्लासेस नहीं भी देखते हैं उनको भी पता चल जाएगा कि Compound Interest निकालने का क्या तरीका होता है। ओके, अब देखो एक और तरीका क्या है, सिंपल Compound Interest जो है ना वो ऐसे बढ़ेगा, जैसे फर्स्ट ईयर बोला जाए ना दस परसेंट, दस परसेंट का मतलब क्या है, सौ का एक सौ दस, यही तो हुआ ना। तो इसको शॉर्टेस्ट फॉर्म में क्या लिख सकते हो, दस का ग्यारह, यानी पहले साल ना वो दस से ग्यारह हो जाएगा। कितना होगा पहले साल, दस से ग्यारह। दूसरे साल जो होगा ना वो इसी रेट से बढ़ेगा, ध्यान रखना, टेन का स्क्वायर ग्यारह का स्क्वायर। तीसरे साल जो होगा ना वो ऐसे बढ़ेगा, दस का क्यूब और ग्यारह का क्यूब। और फोर्थ ईयर जो बढ़ेगा ना वो ऐसे बढ़ेगा, टेन की पावर फोर और इलेवन की पावर फोर, ठीक है। अब देखो कैसे, फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो कोई अमाउंट हजार रुपए था, हजार रुपए था, हमने कितना निकाला था यहाँ पे, चार सौ नौ रुपए दस पैसे, ये हमने चार साल में निकाला था ना। अब इस तरीके से देखते हैं तो चार साल में क्या दे रखा है, टेन की पावर फोर जो है वो ग्यारह की पावर फोर बन जाएगा। तो टेन की पावर फोर कितना होता है, सौ इंटू में सौ, दस हजार ना। अगर आप दस हजार इन्वेस्ट करोगे, अगर आप दस हजार इन्वेस्ट करोगे चार साल के लिए दस परसेंट के हिसाब से, तो Compound Interest कितना मिलेगा, ग्यारह की पावर फोर। तो ग्यारह की पावर फोर को तो एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस ऐसे लिखेंगे ना, तो एक बारह एकम बारह, चौबीस के चार हासिल दो, एक सौ छियालीस, कितना आ गया, चौदह हजार छह सौ इकतालीस, चौदह हजार छह सौ इकतालीस। हमने यहाँ पे कोई गलती तो नहीं की थी, एक बार मैं गलती देख लेता हूँ, कभी गलती होगी तो फिर सारा ही गलती हो जाएगा ना। देखो इधर हमने कोई गलती नहीं किया है, मैंने, मुझे तो नहीं दिख रहा। आ, आ, तीन दो पाँच एक छः, आ, आ गलती कर किया ना, किया किया किया। देखो ये तीन और एक आ, चार था ना, ये चार था, ओके। तो दस रुपये दस पैसे था एक्चुअली में, ठीक है। दस रुपये तीस बीस पचास, हाँ हमने यहाँ गलती कर दी ना। देखो ये तीस है, ये बीस है, ये ये साठ है, ये चार है, ये एक रुपये, यानी चौंसठ रुपये दस पैसे। तो कुल मिला के कह सकते हो चार सौ चौंसठ रुपये दस पैसे। ये कंपाउंड Compound Interest था, हमने जोड़ने में गलती कर दी थी, ठीक है। हमने मतलब मैंने, बट साथ में कर रहे हैं ना हम लोग, तो बराबर बराबर के दोषी हैं। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो अगर आपने दस हजार लिया होता तो कितना बन जाएगा, वन फोर सिक्स फोर वन। लेकिन आपने दस हजार नहीं लिया, आपने कितना लिया है, हजार। तो बताओ हजार किसकी वैल्यू है? हजार जो है एक्चुअली में दस हजार की वैल्यू है, और हमें चाहिए किसकी, चौदह हजार छह सौ इकतालीस, ठीक है। तो देखो तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, इसको यहाँ करो पॉइंट, तो one four six four point one यानी कि चार सौ चौसठ रुपए दस पैसे, समझ रहे हो। इस तरीके से भी निकाला जा सकता है। हम दोनों का ही यूज करेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जिस टाइप का क्वेश्चन आएगा हम वैसे यूज करेंगे। I hope concept आपके क्लियर हो गए होंगे। अभी हम और भी कंसेप्ट करने वाले हैं, मंथली, क्वार्टरली, ठीक है। आज की क्लास थोड़ी लंबी चलने वाली है। देखो क्या है आज, मतलब अब सीधा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्या कह रहा है, find compound interest of amount seventy eight hundred for three year at the rate of five percent. देखो क्या है, प्रिंसिपल कितना है सेवेंटी एट हंड्रेड, रेट कितना है पांच परसेंट और टाइम कितना है तीन साल, ठीक है, थ्री ईयर। अब देखो सबसे पहले क्या करो, अठहत्तर सौ का पांच परसेंट निकाल दो, कितना होगा सात सौ अस्सी, तीन सौ नब्बे, कितना होगा तीन सौ नब्बे रुपए। ये मैंने एक साल का निकाला। तो अब आपको क्या करना है, देखो सिंपल तीन सौ नब्बे, तीन सौ नब्बे, तीन सौ नब्बे, क्योंकि ये तीन साल के लिए कह रहा है ना। आज के क्वेश्चंस में आपको ऑप्शंस नहीं मिलेंगे, ध्यान रखना। पहला वाला चैप्टर जो है ना, मैं उसमें ऑप्शंस अवॉइड करता हूं। मैं चाहता हूं कि आप मेरे तरीके सीखो, मैं नहीं चाह रहा हूं आज कि आप बिल्कुल वीडियो को रोको और खुद से करो। पहली वाली क्लास में ये नहीं करना है। पहली क्लास में आपने जो भी पीछे का सीखा है ना उसको बिल्कुल भूल जाओ और जो मैं करवा रहा हूं वो करो, क्योंकि आज हम प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, आज हम सीख रहे हैं। प्रैक्टिस हम कल से करेंगे, ठीक है। तो ऑप्शंस आपको कल से मिलेंगे। तो आपसे ध्यान रखना, हमेशा ये चीज ध्यान रखना कि जिस भी चैप्टर की पहली क्लासेस होगी ना, मैं उसमें ऑप्शन नहीं दूंगा, because कि मैं चाहता ही नहीं कि आप खुद से बनाओ वो क्वेश्चन। मैं चाहता हूं कि आप वो तरीका करो जिस तरीके से मैं कर रहा हूं, ठीक है। इससे क्या होगा कि आप बिल्कुल मेरी तरह से MATHS कर पाओगे जिस तरीके से मैं करता हूं, ठीक है। हो सकता है आपका, जैसे दस क्वेश्चन करवाता हूं ना, तो दस में से हो सकता है कि दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें आपका क्वेश्चन, आपका तरीका फास्ट है, आप उस तरीके से कर सकते हो, लेकिन यकीन करो दस के दस तरीके आपके मेरे से फास्ट नहीं हो सकते, ठीक है। तो इसीलिए हम हटा देते हैं और बहुत सारे बच्चों को नहीं आता है वो चीज, और मैं उनके लिए ही करवाता हूँ, ठीक है। तो देखो पांच परसेंट अठहत्तर सौ का कितना हो गया, तीन सौ नब्बे रुपए। दूसरे साल भी तीन सौ नब्बे रुपए, तीसरे साल भी देखो ये पहला साल है, ये दूसरा साल है और ये तीसरा साल है। अब देखो ये तो सिंपल हमने अठहत्तर सौ का दे दिया ना तीन साल, ठीक है। अब हमें 390 पे भी तो देना है ना इंटरेस्ट। 390 का 5% कितना होगा, देखो उन्नीस रुपए पचास पैसे। कितना? उन्नीस रुपए पचास पैसे। कैसे किया मैंने? सिंपल 390 का 5% निकाल दिया, 390 का 5%, इसी का इंटरेस्ट निकालते हैं। ध्यान रखना ये हमेशा ये वाला जो होता है ना, ये इसका इंटरेस्ट होता है। अब यहाँ 19.5 है तो यहाँ क्या होगा? उनतालीस। क्यों? क्योंकि मैंने बोला था जो भी है उसका डबल कर दो, जो भी है इसका डबल कर दो, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहां हम लिखेंगे 19.50 का 5%, तो कितना होगा इसका, तो एक सौ पंचानवे को हाफ करना पॉइंट नाइन सेवन फाइव, ठीक है, पॉइंट नाइन सेवन फाइव, ओके। ये आ जाएगा बेसिकली 19.5 का 5%, ठीक है। ये क्या किया हमने, 19.5 का 5%। तो अब अगर मुझे टोटल सिंपल इंटरेस्ट पूछा जाए तो उनतालीस अठहत्तर तीस तिया नब्बे नौ तिया सत्ताईस एक सौ सत्रह, तो ग्यारह सौ सत्तर रुपए तो ये हो गए। ये कितना हो गया उनतालीस उन्नीस पॉइंट पांच अंठावन रुपए पचास पैसे, और ये हो गया आपका पॉइंट नाइन सेवन फाइव। तो अब अगर मैं सबको जोड़ दूं तो ग्यारह सौ सत्तर, बारह सौ बीस, बारह सौ अट्ठाईस, बारह सौ उनतीस रुपए फोर सेवन फाइव पैसा। समझ रहे हो, इस तरीके से निकालना है, ठीक है। अभी हम सीख रहे हैं इसीलिए स्लो है, कल देखना मेरी स्पीड का अंदाजा लगाना है तो तुम कल आना, okay. Find the compound interest on rupees eight thousand at fifteen percent per annum for two year. देखो हमें क्या करना है, आठ हजार पे पंद्रह परसेंट दो साल के लिए निकालना है। तो सबसे पहले देखो प्रिंसिपल कितना है आपका आठ हजार, रेट कितना है पंद्रह परसेंट, टाइम कितना है दो साल, ठीक है। तो पहले क्या करोगे, आठ हजार का पंद्रह परसेंट कितना होता है बारह सौ। आठ हजार का पंद्रह परसेंट निकाल सकते हो, सिंपल ऐसे निकालना होता है, एट थाउजेंड का फिफ्टीन परसेंट बारह सौ, ठीक है। अगले साल, ये तो पहले साल गया ना, दूसरे साल बारह सौ तो लगेगा ही लगेगा, फिर बारह सौ का भी पंद्रह परसेंट लगेगा, तो बारह सौ का पंद्रह परसेंट कितना होगा एक सौ अस्सी, ठीक है, एक सौ अस्सी। तो ये आ जाएगा चौबीस सौ, पच्चीस सौ अस्सी रुपए, ठीक है। इसके आंसर्स आप लिखते रहो ताकि जब बाद में करोगे तो आपको पता चल जाएगा। तो कितना आया है two five eight zero, I hope clear होगा। Find the compound interest of ten thousand in two year at the rate of four percent. देखो दस हजार का दो साल के लिए, यानी पहले साल चार परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा चार सौ, अगले साल भी चार सौ। अब देखो चार सौ का चार परसेंट सोलह, तो ये आ जाएगा आठ सौ सोलह रुपए। देख रहे हो Compound Interest कितना आसानी से निकल रहा है, पहले कैसे कैसे करते रहते थे, ठीक है। देख रहे हो अब कितना आसानी से निकल रहा है, पता नहीं Compound Interest कितना टफ है, देखो कितना आसान है। अगले साल देखो प्रिंसिपल हमें पता नहीं, देखो इस इसमें इस वाले क्वेश्चंस को कैसे करोगे, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन। देखो प्रिंसिपल आपको पता नहीं है, टाइम दे रखा है दो साल, रेट कितना है ट्वेल्व वन बाई टू परसेंट और Compound Interest दे रखा है कितना सिक्स पॉइंट एट जीरो।
कैसे करोगे? क्या बोल रहे हो? पुराने वाले तरीके से फॉर्मूला लगा के? ना रे ना, फॉर्मूला क्यों लगाना, दो तरीके बताए थे ना मैंने, अभी तो एक ही तरीका किया हमने, वही वाला एक तरीका स्क्वायर वाला याद है? देखो कितने साल कह रहा है, दो साल ना, और रेट कितना है twelve one by two. Twelve one by two को हम क्या लिख सकते हैं, वन बाई एट। क्यों भैया? तो सिंपल देखो 12.5 परसेंट है, परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए 100 से डिवाइड करते हैं तो ये वन बाई एट आ जाएगा। वन बाई एट का मतलब ये हुआ कि अगर मैं आठ रुपए लगाऊं ना तो वो कितना बन जाएगा, नौ रुपए। क्यों, ऐसा ही है ना, बट हम तो दो साल के लिए कह रहे हैं ना, दो साल के लिए कह रहा है, तो आठ का स्क्वायर जो है वो नौ का स्क्वायर बन जाएगा। यही हुआ ना, दो साल अगर आप ट्वेल्व वन बाई टू परसेंट के हिसाब से निकालो तो एट का स्क्वायर नाइन का स्क्वायर बन जाएगा। यानी कि अगर मैंने चौसठ रुपए लगाए होते एट का स्क्वायर तो वो कितना बन जाता, इक्यासी रुपए। कितना बन जाता, इक्यासी रुपए। यानी कि अगर मैंने चौसठ रुपए लगाए होते तो मैं इक्यासी रुपए कमा लेता, ठीक है, मतलब इक्यासी रुपए आते मेरे पास। कितना कमाया मैंने, सत्रह रुपए। कितना कमाया मैंने, सत्रह रुपए। मैंने चौसठ रुपए लगाए दो साल के लिए साढ़े बारह परसेंट के हिसाब से, तो मुझे मिले इक्कीस इक्यासी रुपए, यानी मैंने कितना कमाया, सत्रह रुपए। ये तो मेरे अकॉर्डिंग है। अब आ जाते हैं हमारे गुरुजी वाले तरीके पे, वैल्यू किसकी चाहिए किसकी। तो देखो क्या हो रखा है एक्चुअली में, Compound Interest क्वेश्चन में कितना दे रखा है, सिक्स पॉइंट एट जीरो। ये तो इनका है ना, ये किसकी वैल्यू है हमारे अकॉर्डिंग, सत्रह की, और हमें चाहिए किसकी, चौसठ की। क्या पूछा है आपसे, प्रिंसिपल। प्रिंसिपल तो चौसठ ही है ना, तो किसकी चाहिए, चौसठ की। कर दो, सत्रह से कट कर दो, पॉइंट फोर। अब चौसठ को पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करना कितना आसान है, साठ को चार से किया तो चौबीस, पॉइंट फोर से और चार को उसे किया तो वन पॉइंट सिक्स, ठीक है, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट सिक्स रुपीज। देख रहे हो कितना आसान है, है नहीं है? I hope clear होगा। और देखो भाई गर्मी वर्मी बहुत है, आप में से मुझे पता है बहुत सारे बच्चे पढ़ते होंगे, कोई हॉस्टल में रह के, कोई रूम में रह के, और दोपहर का टाइम सबसे मुश्किल वाला होता है, ठीक है। तो आजकल पता है क्या कर सकते हो आप लोग, गर्मी है तो मैं घर का तरीका बताता हूँ। एक जलजीरा आता है एक एक रुपए का ना, वो ले आया करो। मैं तो वही करता हूँ, एक रुपए का जलजीरा ले लो और उसमें पानी में डुबो के और थोड़ा सा नींबू निचोड़ दो और पिया करो, ठीक है। हालांकि मैं सोडा के साथ पीता हूँ, बट मैं मान के चल रहा हूँ तुम स्टूडेंट हो, ठीक है, तो रोज एक सोडा अफोर्ड नहीं कर सकते, बीस तीस रुपए का आता है वो, ठीक है। तो अगर आप कर सकते हो तो कर लेना, ठीक है, नहीं कर सकते तो पानी के साथ पियो, बड़ा मजा आएगा। और पानी खूब पियो, तबीयत खराब मत किया करो। तबीयत खराब होने से ना क्या होता है ना, ब्रेक लग जाता है, ठीक है। तो अपने आप को फिट रखो। कैसे कर सकते हो, लड़कियों लोगों भैया मोमोज वगैरह से दूर रहा करो, ठीक है। मोमोज वगैरह, मैं अभी क्या है ना, मैं रनिंग करता हूँ और आजकल क्या हो रहा है कि पाँव दौड़ने नहीं दे रहा, मेरा वजन बढ़ रहा है, मैं ऐसा नहीं दिखता हूँ। अभी मेरा वजन 78 79 केजी है, मैं 69 केजी 70 केजी का था आज से चार पाँच महीने पहले, ठीक है। बट कोई नहीं, हम फिर फिट हो जाएंगे, लेकिन आप तो अभी हो सकते हो ना। थोड़ा सा एक्सरसाइज किया करो, ओके, टाइम पे सो, जल्दी जगो, ठीक है। पढ़ाई एक रूटीन में किया करो, फालतू की चीजों को अवॉइड करो। फालतू की चीजों में क्या जाता है, घूमना फिरना, वीक में एक दिन निकलो दो तीन घंटे के लिए, जरूरी है वो, ये नहीं रोज ही घूम रहे हैं, ठीक है। मतलब दोस्त बुला रहा है, ये बुला रहा है, भैया नौकरी लेनी है, अलग होना पड़ेगा, कट तो होना पड़ेगा। मेरे दोस्त ना मुझे बोलते हैं, मैं जब आज उनको फोन करता हूँ ना तो मैं बोलता हूँ भाई आ जा यार, मैं तो हमेशा अवेलेबल रहता हूँ। फिर वो ताना मारते हैं उधर से, अच्छा हमेशा तो मत बोल, आज ही रहता है, जब तू पढ़ाई करता था ना तब नहीं दिखता था, मैं पढ़ता था ना तब नहीं दिखता था किसी को, मैं फेसबुक इंस्टा वगैरह ये सिर्फ नाम के लिए यूज करता था। जब मैं स्टूडेंट था मैं इन सबसे बहुत दूर था। स्टूडेंट लाइफ तो आपको जीनी पड़ेगी यार, अगर नौकरी लेनी है ना, इतना आसान नहीं है। तुम्हें लग रहा है ना सब करते हुए कर दोगे तो तुम बेवकूफ हो, ठीक है, या खुद को बेवकूफ बना रहे हो, ठीक है। क्योंकि देखो तुमसे बेहतर लोग हैं यहाँ पे जो सब छोड़ने के लिए तैयार है। मैं जानता हूं एक लड़का है जो अभी तैयारी कर रहा है, उसका ना ऑल इंडिया रैंक इस बार आया 2022 में करीब बारह तेरह हजार, ठीक है। उसको पीए मिला है शायद, हाँ पीए मिला है, बट वो चाहता है बढ़िया जॉब लेना। तो उस वो मुझे कहता है भैया, मतलब वो इंस्टाग्राम पे ही आ, मेरे से कनेक्ट हुआ था, वो बोलता है भैया आप मेरे को ना अपना नंबर दे दो। एक तो मैं नंबर देता नहीं अपना पर्सनल वाला, ठीक है, दूसरा वाला दे रखा है, ठीक है। मैं आपको कभी कॉल नहीं करूंगा, मैं इंस्टाग्राम टेलीग्राम वो लोग यूज नहीं करते, ठीक है, बट स्टिल अगर कभी जरूरत पड़ी तो, ठीक है। मैंने हालांकि उसको नंबर तो दे दिया, मैं ऐसे देता नहीं हूँ, ठीक है, दे दिया मैंने। वो आज तक कॉल भी नहीं किया, लेकिन मैं देख रहा हूँ ना वो इंस्टा यूज करता है ना वो व्हाट्सअप यूज करता है, कुछ सब हर जगह से गायब हो रखा है, जबकि उसके पास जॉब है ऑलरेडी। तुम्हें ना ऐसे बंदों को हराना है जो नौकरी लेकर बैठे हुए हैं, जो सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार है। तुम क्या कर रहे हो भैया? आ जाते हैं क्वेश्चन पे, ऐसी बातें बहुत देर तक मुझसे होती नहीं है, ठीक है, बाकी समझदार हो यार। The compound interest on 2800 for 18 months at rupees 10। देखो यहां ना 18 महीने आ गए, समझना इस चीज को। प्रिंसिपल तो आपका है 2800 रुपए, रेट है आपका 10% और टाइम कितना है 18 मंथ्स। 18 मंथ्स को क्या बोलोगे? 1.5 ईयर। कोई दिक्कत नहीं है भैया, डरना नहीं है। पहले साल का तो करें, देखो फर्स्ट ईयर का कितना, 2800 का 10% कितना, 280। क्लियर है? सेकंड ईयर का 280, 280 तो रहता ही है ना, देखो 2800 का 10% तो निकालोगे ही ना, ठीक है। फिर 280 का 10% कितना होता है, 28 रुपए। क्लियर है ना यहां तक? अब देखो क्या करना है आपको, पहले साल का जो Compound Interest आपका निकला है ना वो निकला है 280, और दूसरे साल का जो इंटरेस्ट निकला है ना इसको ऐड कर दो, कितना आया 308 रुपए। ये पहले साल का इंटरेस्ट था, ये दूसरे साल का इंटरेस्ट था, कितना 308 रुपए। लेकिन पूरा साल तो वो यूज ही नहीं हुआ ना, कितना यूज हुआ है, वो यूज हुआ है छह महीना, तो इसका हाफ कर दो, एक सौ चौवन रुपए। तो अब 280 में एक सौ चौवन ऐड कर दो, कितना आसान है, चार आठ पांच तेरह, दो तीन एक चार, चार सौ चौंतीस रुपए। समझ गए? या फिर यहां पे भी कर सकते थे, यहां पे भी कर सकते थे। कैसे देखो, एक साल का था यहां पे, अब आधे साल के लिए कितना होगा 140, और फिर 280 का 10 परसेंट अट्ठाईस, बट पांच के लिए निकालना है तो 140, अब ऐड कर दो, वही आ जाएगा आंसर चार सौ चौंतीस रुपए। तो ये महीने महीने देख के परेशान नहीं होना, ठीक है। एक तो मैथ से ही परेशान मत होना, MATHS और Reasoning से। मैं आपको ना लिख के दे सकता हूँ, जस्ट फॉलो माय शेड्यूल. जैसे जैसे मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, मेरी एक भी वीडियो मत छोड़ो, चाहे वो मॉक सीरीज हो, मॉक दो ना दो, उनतीस रुपए नहीं है मत दो मॉक, ठीक है, लेकिन वो वीडियोस देखो, वीडियोस तो फ्री में है, वीडियोस तो फ्री में है, वो तो देखो यार। What would be the CI accrued on an amount of 8400 at 12.5% at the end of three year? देखो साढ़े बारह परसेंट है और कितने साल के लिए है, तीन साल के लिए। तो एक तो देखो प्रिंसिपल कितना है यहाँ पे 8400, रेट कितना है 12.5%, यानी कि वन बाई एट, ध्यान रखना, ओके। और टाइम कितना है, तीन साल है, कोई दिक्कत नहीं है। वन बाई एट यानी कि एक हजार पचास, पहले साल का इंटरेस्ट कितना होगा एक हजार पचास, समझ रहे हो, ठीक है। या फिर इसको दूसरे तरीके से करें क्या, देखो कितने साल के लिए बोला, तीन साल के लिए ना, 12.5, 12.5 का परसेंट का मतलब क्या है, आठ से नौ, आठ से नौ यानी कि एट का क्यूब से नाइन का क्यूब, क्योंकि तीन साल बोला है, यानी कि आठ ही आठ ही आठ का स्क्वायर कितना होता है पांच सौ बारह, और इसका सात सौ उनतीस रुपए। यानी कि अगर कोई बंदा पांच सौ बारह रुपए लगाता है कि किस रेट से, साढ़े बारह परसेंट के दर से, तो उसको कितना मिलता है सात सौ उनतीस रुपए। तो अब देखो कितना आसान है, एटी फोर हंड्रेड किसकी वैल्यू है पांच सौ बारह की, हमें किसकी चाहिए, हमें सात सौ उनतीस नहीं चाहिए, हमें सिर्फ Compound Interest चाहिए, जो इसका डिफरेंस है। कितना है इसका डिफरेंस, दो सौ सत्रह रुपए, हमें चाहिए दो सौ सत्रह रुपए। अब सॉल्व कर दो इसको, देखो इसको सॉल्व करना है बस। पहले करते हैं बारह से, बारह से कटेगा क्या ये, बारह चौके अड़तालीस ना चार, आठ से कट जाएगा नहीं, आ, हाँ आठ से कट जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा एक हजार पचास, और ये आठ से कटे तो आठ से अड़तालीस, आठ सौ के बत्तीस। अब ये दो से कट रहा है छः सौ पच्चीस और ये बत्तीस, ओके। नाउ अब आपको 625 को 32 से मल्टीप्लाई करना है, सॉरी 625 को 217 से मल्टीप्लाई करना है और फिर 32 से डिवाइड करना है। तो ये वाला तरीका तो लंबा चले जाएगा, ठीक है। देख रहे हो 625 को 217 से करोगे तो बत, फिर 32 से डिवाइड करोगे तो लंबा पड़ जाएगा। तो इस वाले में आपको उसी वाले तरीके पे रहना है। किस वाले तरीके पे, जो अभी हमने करवाया था, ठीक है। एक हजार पचास एक साल का हो गया ना, वन बाई एट का मतलब तो, अरे यार हमने गलती तो नहीं कर रहे, वन बाई एट ठीक है, नहीं ठीक है, एक हजार पचास, एक हजार पचास पहले साल के लिए, दूसरे साल के लिए भी इतना ही आएगा एक हजार पचास, और तीसरे साल के लिए भी एक हजार पचास। ये वाला अमाउंट तो सेम रहता है। अब देखो एक हजार पचास का अगेन वन बाई एट, तो छः पाँच सौ पच्चीस, ठीक है, अपॉन में चार, तो एक सौ इकतीस पॉइंट टू फाइव कितना जाएगा, एक सौ इकतीस पॉइंट टू फाइव, ठीक है। मैंने देखो पाँच सौ को चार से डिवाइड किया, एक सौ पच्चीस आया, चल रहा है ना, हाँ बिल्कुल चल रहा है। और पच्चीस को चार से डिवाइड किया तो सिक्स पॉइंट टू फाइव आया, ठीक है। तो मैंने इसको सीधा लिख दिया, पहले साल कितना आएगा, दूसरे साल मतलब एक सौ इकतीस पॉइंट टू फाइव। अब क्या करना है, इसको डबल कर देना है यहाँ पे, यहाँ पे सिंपल आपको डबल करना है, ओके। अब अगेन यहाँ पे आपको एक सौ इकतीस पॉइंट टू फाइव का वन बाई एट निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको आठ से डिवाइड करते हैं, आठ एकम आठ, इक्यावन, आठ छह अड़तालीस, आठ चौके बत्तीस, सोलह पॉइंट चार। पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, ये आ गया, इसको ऐड कर देना, Compound Interest आ जाएगा, ऐड ही तो करना है, वो तो कर लोगे यार, इतना कर दो मेरे लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब नया कंसेप्ट आ गया, देखो क्या कह रहा है, find the CI on rupees ten thousand for two year at four percent per annum, the interest being compounded half yearly. देखो दो चीजें सीखनी है आपको, ठीक है। इंटरेस्ट बीइंग क्या था रे, कंपाउंडेड हाफ ईयरली, ठीक है। हिंदी वाले प्लीज इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर देना। बेसिकली हो क्या रहा है, जो चक्रवृद्धि ब्याज है ना वो हर छह महीने पे लगाया जा रहा है, समझाऊंगा इसका मतलब क्या है। फिर इंटरेस्ट बीइंग कंपाउंडेड क्वार्टरली, ठीक है। और तीसरा वाला कंसेप्ट क्या आएगा, देखो यहां पे बेसिकली हैशटैग वन, हैशटैग टू और हैशटैग थ्री। सीख लो कि कैसे करना है, फिर आप कुछ भी निकाल सकते हो। ये मतलब इस कंसेप्ट पे जाए जाओगे ना तो याद नहीं करना पड़ेगा आपको। क्या होता है ना, लोग दस क्वेश्चंस के ना दस तरीके बताते हैं। मतलब मैं बता रहा हूं, मैंने देखा है MATHS में क्या करते हैं ना लोग, हर एक एक चैप्टर में ना तीस तीस चालीस चालीस टाइप के क्वेश्चंस करवा देते हैं, वो वो तरीका बता देते हैं, ठीक है भैया। नो डाउट एक जगह जाने का ना बहुत तरीके हो सकते हैं, कोई छोटा कोई बड़ा, बट आपको ना क्यों ना ऐसा तरीका ढूंढो जो हर जगह कहीं से भी जाओ वहीं बने। आपको जाने से मतलब है ना, तो हर चैप्टर का ना एक ही तरीका सीखा करो, सिर्फ एक तरीका सीखा करो और पूरी वीडियो उसमें बन जाएगी। अभी देखो हमने पांच चैप्टर कर लिए, वैल्यू किसकी चाहिए किसकी चल रहा है, अभी और भी पांच चैप्टर करेंगे, वैल्यू किसकी चाहिए किसकी से। देखो हाफ ईयरली का मतलब क्या है, देखो एक बंदा क्या कह रहा है, समझना इस चीज को, दो मिनट के लिए होल्ड करना।
वो है ना मेरा ईयरबड आने वाला है, ठीक है, सस्ता सही है यार, वन प्लस का है, आ, वही आने वाला है। तो मुझे लगा उनका तो नहीं आया मैसेज, बट नहीं आया था, मेरा टाइम खराब कर दिया इन्होंने। अब देखो हाफ ईयरली का मतलब क्या है मैं आपको बताता हूँ, समझो इस चीज को। मैंने ना किसी से लिया हजार रुपए, मैंने किसी से एक अपने एक दोस्त से लिया हजार रुपए, ठीक है, मैंने कितने रुपए लिया? हजार रुपए। उसने बोला मैं दे तो रहा हूं लेकिन मैं Compound Interest पे दे रहा हूं, ठीक है। मैं ठीक है भाई Compound Interest पे दे दे, क्या फर्क पड़ता है, दस परसेंट के हिसाब से, ठीक है, दस परसेंट के हिसाब से। तो मैंने क्या किया, पहले साल उसको हजार का सौ और फिर अगले साल सौ, सौ का दस परसेंट दस, दस, दस रुपए, यानी मैंने उसको दो सौ दस रुपए जोड़ के बारह सौ दस रुपए दे दिए दो साल बाद, ठीक है, बारह सौ दस रुपए दे दिए, ठीक है। ये था कंपाउंड ईयरली जो अब तक हम कर रहे थे, ये था कंपाउंड ईयरली। अगली बार फिर मैं गया, मैंने बोला भाई मेरे को हजार रुपए चाहिए यार दे दे। उसने बोला यार तू बार बार आ जाता है। मैंने कहा दे दे यार जरूरत है। वो कहता है चल ठीक है मैं दे तो दूंगा, लेकिन अब मैं तेरे को कंपाउंड हाफ ईयरली दूंगा। मैंने बोला यार ये क्या होता है, कंपाउंड हाफ ईयरली क्या होता है? उसने बोला देख मतलब ये हुआ कि पहले ना तेरे को हर एक साल में इंटरेस्ट देना पड़ता था, अब तुझे ना हर छह महीने पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा। मैंने बोला यार ये तो मेरे लिए और अच्छा है, अब हर छह महीने पे दे रहा हूं। मैं तो ठहरा बोला भाला बोला भाला, लेकिन वो बंदा बड़ा तेज निकला। हाफ ईयरली में वो क्या कह रहा है कि हर छह महीने में वो करेगा, यानी वो ये कह रहा है जैसे एक हजार है ना, तो एक हजार का दस परसेंट कितना होता है, दस, एक हजार का दस परसेंट सौ रुपए, एक साल का है ये, ध्यान रखना ये एक साल का है। बट ये क्या कह रहा है छह महीने का इंटरेस्ट ही लूंगा मैं। मुझे तो लगा ठीक है पचास रुपए लेगा ये, एक हजार पचास। अब अगली छह महीने के लिए ना वो कह रहा है मुझे इस पे इंटरेस्ट चाहिए। मैंने बोला ले ले, क्या फर्क पड़ता है भाई, उस पे भी तो दे ही रहा था ना। तो मैंने क्या किया एक हजार पचास फिर फिर से इसको दस परसेंट दे दिया छह महीने के लिए, वन बाई टू करके। तो देखोगे जरा गौर से, तो मैंने इसको बावन रुपए पचास पैसे और दे दिए, ठीक है, बावन रुपए पचास पैसे। फिर देखो मैंने इसको एक सौ, एक हजार, सॉरी ग्यारह सौ दो रुपए पचास पैसे दे दिए एक साल बाद। कितने साल बाद? एक साल बाद। हम क्या कर क्या रहे थे, हम कर रहे थे कंपाउंड हाफ ईयरली। जैसे ही एक साल बीता तब मेरे को ध्यान आया यार ये बंदा तो बड़ा तेज निकला, पहले मैं इसको एक साल बाद एक हजार दस रुपए देता, अब मैं इसको एक हजार ग्यारह सौ दो रुपए देता हूं। पहले मैं इसको ग्यारह सौ रुपए देता, अब मैं ग्यारह सौ ग्यारह सौ दो रुपए पचास पैसे देता हूं। तो कंपाउंड हाफ ईयरली में यही होता है कि प्रिंसिपल जो होता है ना वो हर छह महीने पे बदलता रहता है। ये मेरा दोस्त तो बहुत चालू निकला, तुम मत बनना ऐसा। दोस्तों की कभी भी सेवा करो, हेल्प करो, ब्याज व्याज मत लेना और उससे फायदे। देखो दोस्ती यारी में ये नहीं चलनी चाहिए। मेरे बहुत बहुत दोस्त है, बहुत दोस्त है। मैं तुम्हें बताता हूँ, मेरे फादर की डेथ दो हजार इक्कीस में हुई थी, कोरोना में, कोरोना के टाइम में। और उस समय भी ना मेरे समझो कि पंद्रह बीस दोस्त आने के लिए बिल्कुल तैयार थे घर के नीचे, मैंने किसी को आने नहीं दिया, ठीक है, मतलब वो अच्छे हैं, मुझे भी थोड़ा अच्छा बनना है, ठीक है, लेकिन अब समझो कि दोस्ती की क्या वैल्यू है। तो इसीलिए भैया ना ये पैसे वैसे को मत लाना बीच में, अब छोड़ देते हैं उस चीज को। तो कंपाउंड हाफ ईयरली में क्या करते हैं हम, हर छह महीने पे ना, हर छह महीने पे इंटरेस्ट चेंज कर देते हैं, सॉरी प्रिंसिपल चेंज कर देते हैं। जो हमारा मूलधन होता है ना वो हर छह महीने में बदल जाता है, हर छह महीने पे ये एक नया सा मूलधन प्रकाशित हो जाता है। तो हम कैसे करेंगे भैया, हमारे लिए तो ज्यादा पढ़ने के लिए हो गया। नहीं भैया बिल्कुल भी नहीं, हमारे रहते हुए आप ज्यादा पढ़ोगे क्या? बिल्कुल नहीं, हम आराम आराम से करेंगे। देखो क्या है, interest being compounded half yearly. तो हाफ ईयरली में आपको क्या करना है, ध्यान रखना इस चीज को। प्रिंसिपल मान लो हजार रुपए है, ठीक है, रेट दे रखा है दस परसेंट, टाइम दे रखा है मान लो दो साल, कितना साल, टू ईयर, ठीक है। अब देखो पहले वाले केस में क्या कह रहा है, compound half yearly. Half yearly मतलब साल में कितनी बार होगा, दो बार, हर छह महीने पे एक बार, तो दो बार ना। तो आपको क्या करना है, पहले वाले केस में ध्यान रखना, प्रिंसिपल को सेम रखना है हजार रुपए, रेट को कर दो आधा, रेट को कर दो आधा, कितना कर दिया, रेट को आधा, और टाइम को कर दो डबल, समझे? लिख लो इसको, हाफ ईयरली में ऐसे लिख लो इसको, हाफ ईयरली में रेट को डबल करते हैं, रेट को हाफ करते हैं और टाइम को डबल करते हैं, ध्यान रखना, ओके। दूसरे वाले केस में, अब दूसरे वाले केस वाला जो दोस्त था ना वो और हरामी निकला। वो क्या करता है, हर तीन महीने पे कंपाउंड लगा देता है, हर तीन महीने में प्रिंसिपल चेंज कर रहा है। कोई नहीं, हमें तो पैसे चाहिए, हम तो ले लेंगे भैया, लेकिन वो कर क्या रहा है, बेईमानी। तो प्रिंसिपल तो देखो हजार ही रहेगा। अब क्वार्टरली का मतलब है हर चार महीने में, सॉरी हर तीन महीने में, हर तीन महीने में बदल देना। तो साल में बताओ कितनी बार बदलेगा, चार बार। साल में कितनी बार बदलेगा, चार बार। तो इस केस में आप रेट को क्या करोगे, चार से डिवाइड कर दोगे, चार से डिवाइड, कितने से डिवाइड करोगे, चार से डिवाइड। तो टेन को चार से डिवाइड किया तो टू पॉइंट फाइव, और टाइम को क्या करोगे आप, चार से मल्टीप्लाई, तो दो साल है तो आठ साल हो जाएगा। क्लियर है? क्वेश्चन आएगा, करवाएंगे। तीसरे वाले केस में आप क्या करोगे, मंथली बोला है ना, कोई दिक्कत नहीं है, प्रिंसिपल भैया यही रहेगा, प्रिंसिपल में कोई छेड़खानी नहीं करना। रेट क्या हो जाएगा, जो था उससे बारह से डिवाइड कर दिया, ट्वेल्व टाइम, और टाइम क्या करोगे, जो भी था उसको बारह से मल्टीप्लाई कर दोगे, बारह दूनी चौबीस साल। क्या कह रहे हो सर, डरा रहे हो, आठ साल का कैसे निकालेंगे, चौबीस साल का कैसे निकालेंगे? नहीं निकालना भाई, लिख ही तो रहा हूं, बुरा क्यों मान रहे हो, लिख रहा हूं बस, ठीक है। I hope clear होगा यहां तक, ठीक है। अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो यार एक बार, ठीक है।
क्या कह रहे हो, वो भी ले लिया हमने, आ, बहुत तेज हो बेटा। चलो देखो क्या कह रहा है, Compound Interest निकालना है दस हजार रुपए के लिए, दो ईयर, चार percent per annum, the interest being compound half yearly. तो देखो हमने क्या बोला था, प्रिंसिपल आपका वही रहेगा दस हजार, रेट आपका चार परसेंट है और टाइम कितना था टू ईयर। ये क्वेश्चन में दे रखा है, लेकिन हम करेंगे चेंज, हम कर देंगे चेंज। हम क्या करेंगे, प्रिंसिपल रखेंगे दस हजार, ठीक है, हम रेट को कर देंगे हाफ यानी दो परसेंट और टाइम को क्या कर देंगे फोर ईयर। क्यों कर रहे हैं ऐसा? क्योंकि कंपाउंड हाफ ईयरली था। क्यों था? कंपाउंड हाफ ईयरली था, ठीक है। I hope clear हो। तो ये लिख लिया हमने। अब देखो प्रिंसिपल दस हजार है, दस का दस हजार का दो परसेंट कितना होता है दो सौ, चार साल के लिए ध्यान रखना, दो सौ, दो सौ और दो सौ, दो सौ का दो परसेंट चार, ध्यान रखना चार। यहां पे क्या हो जाएगा, इसका डबल आठ, इसका ट्रिपल बारह। क्लियर है? अब यहां देखो चार का दो परसेंट पॉइंट एट, पॉइंट एट ना, या पॉइंट जीरो एट, पॉइंट जीरो एट, ठीक है, पॉइंट जीरो एट ध्यान रखना। ओके, चार का दो परसेंट निकालोगे, एक का दो परसेंट पॉइंट जीरो टू होता है ना, और यहां पे क्या आ जाएगा पॉइंट टू फोर। कैसे किया मैंने, सिंपल देखो मल्टीप्लाई लिख लेना, यहां पे होता है वन, यहां होता है टू, यहां होता है थ्री, इसी का। ओके, और अगर यहां देखेंगे तो यहां अगर वन है तो यहां पे थ्री लिखते हैं, ठीक है। इस चीज को लिख लो पहले, देखो क्या यहां पे आता है, rate percentage, rate percentage, rate percentage, यानी जितना जितना भी कह रहा हो वो, अगले में भी यही लिखेंगे रेट परसेंट, चार साल का मैं लिख देता हूं। अब देखो यहां पे क्या होगा, रेट का रेट परसेंटेज, ठीक है। मान लो यहां पे ये आया वन, तो यहां पे क्या लिखोगे इसी को टू, और इसका यहां पे थ्री। अब यहां पे क्या लिखोगे, अगेन देखो जो रेट का रेट आया था ना उसका रेट परसेंटेज, यानी कि इसका इंटरेस्ट, फिर यहां पे क्या करोगे, इसका थ्री टाइम्स करोगे। ये चीजें ध्यान रखना। ओके, तो इसका आंसर अब इसको ऐड कर लो, 200 इंटू में चार आठ सौ, अरे अच्छा ये थोड़ी ना है, बारह आठ बीस चौबीस और ये पॉइंट थ्री टू, तो आठ सौ चौबीस रुपए बत्तीस पैसे। I hope clear होगा। आज हम बहुत स्लो चल रहे हैं, हैं? उनतालीस मिनट हो गए और इतने क्वेश्चंस हुए, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने बताया था आज की क्लास, पहली क्लास तो लंबी चलेगी। What will be the compound interest accrued on amount of rupees ten thousand at twenty percent in two year if the compound half yearly. Half yearly है, अगेन देखो दस हजार का बीस परसेंट है ना, तो पहले साल दो सौ। मेनली आपको करना क्या है, करना क्या है, देखो प्रिंसिपल वही रहेगा, रेट को हम कर देंगे हाफ और टाइम को कर देंगे हम डबल।
ठीक है, तो दस हजार का दस परसेंट कितना, हजार, फिर हजार, फिर हजार, फिर हजार। ये चार साल है तो चारों साल लिख दिया हमने। फिर देखो हजार का दस परसेंट सौ, यहाँ पे दो सौ और यहाँ पे तीन सौ। फिर यहाँ पे क्या करेंगे, सौ का दस परसेंट दस और फिर यहाँ पे तीस। तीन टाइम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इस दोनों का इंटरेस्ट लगा रहे हैं, तो ऐड कर दो चार हजार छह सौ चालीस। ओके है, आई होप क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Find the CI on 16,000 at 20% per annum for 9 month. ध्यान रखना 9 मंथ है और कंपाउंड क्वार्टरली है। 9 मंथ्स यानी कि तीन क्वार्टर, ओके, तीन क्वार्टर। तो मैंने बताया था कभी भी क्वार्टरली हो, देखो प्रिंसिपल में कुछ नहीं करना, प्रिंसिपल रहने दो भैया 16,000। रेट को क्या करना है, जो भी था उसको 4 से मल्टीप्लाई कर ले। क्वार्टरली मतलब 4 ना, तो 4 से कर दो तो कितना, 5%। और टाइम जो था ना वो 9 मंथ्स था ना, 9 मंथ्स था, इसको हम 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 36 महीने यानी कि 3 ईयर। तो टाइम कितना आ गया हमारे पास, 3 साल। 16,000 5% और 3 साल के लिए, तो कर दो 16,000 का 5% कितना होता है, 800, 800, 800, 800 का 5% 40, 80, डबल करते हैं ना, 40 का 5% 2, ऐड कर दो, आठ या चौबीस, पच्चीस सौ बाईस रुपए। हमारे राज में ना आपको MATHS से नहीं डरना, ओके, गणित इजी कर देंगे हम। पटना वाले कितने लोग हो यार, कमेंट करना एक बार पटना वाले। मैं सोच रहा था पटना में ना घर पे बुला के लोगों को पढ़ाना स्टार्ट कर दें, ऐसे ही फ्री में ही, चिंता मत करो। कोचिंग वोचिंग तो खोल ही नहीं सकते ना यार, अभी जॉब वॉब कर रहे हैं, नौकरी से निकलवाओगे। At what rate per annum will rupees 32,000 yield a compound interest of 5044 in 9 months, interest being compound quarterly? देखो क्या पूछ रहा है आपसे ना, रेट पूछा गया है। ध्यान रखना जब आपको रेट पूछते हैं ना तो वहां पे ना फिर ये सारे तरीके अप्लाई नहीं होंगे, ये वाले ये वाले तरीके अप्लाई नहीं होंगे। फिर क्या करना है, फॉर्मूला लगाना है? नहीं भैया, बुड़बक हो क्या, फॉर्मूला काहे लगाओगे, फॉर्मूला नहीं लगाना। हमारी राज में फॉर्मूले को अभी थोड़ा साइड करते हैं, लेकिन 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 स्क्वायर और क्यूब याद होना चाहिए आपको। कहां तक का, कम से कम 50 तक का, 50 तक का स्क्वायर और 30 तक का क्यूब अगर याद नहीं है तो तुम्हारी नौकरी वैसे ही नहीं लग रही है, ठीक है। गणित के साथ मजाक मत करो। 30 तक का क्यूब और 50 तक का स्क्वायर। I am sorry कि मुझे याद नहीं है अभी, बट मैं याद कर लूंगा, मैं यहां लगा दूंगा बाहर यहीं पे और रोज देखूंगा, अपने आप याद हो जाएगा। अब देखो क्या करना होता है mainly, at what rate per annum will rupees 32,000, ध्यान रखना कितना, 32,000 जो है ना वो कितना इंटरेस्ट दे रहा है, 5,044, यानी ये 32,000 कितना बन रहा है, सैंतीस हजार चौवालीस रुपए, सैंतीस हजार चौवालीस रुपए। देखो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें नहीं पता, बट हमें ना टाइम पता है, 9 मंथ्स है और कंपाउंड क्वार्टरली है, तो 9 मंथ्स को 9 इंटू में 4 36, 3 ईयर लिख सकते हैं ना, हम टाइम को थ्री ईयर लिख सकते हैं ना भैया, कोई दिक्कत तो नहीं होगी आपको? नहीं होनी चाहिए। हमने क्या किया, टाइम को तीन साल लिख दिया क्योंकि नौ महीने था। रेट जो भी आएगा, हम जो भी निकालेंगे उसको हम चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्यों चार से मल्टीप्लाई करेंगे? क्योंकि क्वार्टरली है और हमने टाइम तीन साल मांगा है। ओके, क्लियर है यहां तक? अब ये बना हुआ है आपके पास, ये बना हुआ है बत्तीस हजार कितना बन गया है, सैंतीस हजार चौवालीस। तो आप बोल रहोगे कि भैया पांच हजार चौवालीस क्यों नहीं लिखा? हमेशा ध्यान रखना कि प्रिंसिपल और अमाउंट, जो मैंने अभी तरीका बताया था ना आपको, याद है, आठ का नौ किया था हमने, आठ का स्क्वायर क्यूब, तो प्रिंसिपल और अमाउंट आया था। कितना आया था? प्रिंसिपल और अमाउंट। तो इसको ना हमेशा शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिखो। शॉर्टेस्ट फॉर्म में कैसे लिखोगे? कट करो इसको। पहले मैंने चार से किया तो ये आठ हजार, और इसको चार से करा तो चार नौ के छत्तीस, चार दूनी अट्ठाईस, चार छह चौबीस, nine two six one. Okay, nine two six one. Clear है? क्लियर है ना यहां तक? यहां तक क्लियर होगा, ऑब्वियस सी बात है क्लियर होगा बिकॉज कि मैं करवा रहा हूं। मैंने चार से कट किया इसको, ठीक है, और कट नहीं होगा, नहीं होगा, करके को देख लेना, नहीं होगा। अब देखो क्या है, क्योंकि यहां तीन साल है ना, क्योंकि यहां तीन साल है, ये किसी ना किसी का क्यूब होगा, ये भी किसी ना किसी का क्यूब है। देखो ये है बीस का क्यूब और ये है इक्कीस का क्यूब, ये बीस का क्यूब है, ये इक्कीस का क्यूब है, यानी कि बीस रुपए जो है ना वो इक्कीस रुपए बन रहा है। तो बताओ इंटरेस्ट कितना, एक, एक बीस का कितना परसेंट है, पांच परसेंट है। कितना है? पांच परसेंट है। तो यहां से हमने क्या निकाल दिया, रेट पांच परसेंट, बट आंसर पांच परसेंट नहीं है। मैंने बोला था जो भी हम निकालेंगे ना उसको चार से मल्टीप्लाई करना है, तो पांच इंटू में चार बीस परसेंट, पांच इंटू में चार बीस परसेंट, ये आपका आंसर है। समझ रहे हो क्या किया है? नहीं लगा बहुत फास्ट हो गया अचानक से, ऐसे ही होता है। देखो हमने क्या करना है, सिंपल शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिखा, ये बीस का क्यूब है, ये इक्कीस का क्यूब है, बीस यानी इक्कीस बन रहा है, बीस यानी इक्कीस बन रहा है, एक रुपए का इंटरेस्ट है, किस पे, बीस पे, तो एक बीस का कितना परसेंट है, पांच परसेंट है। क्योंकि यहाँ पे कंपाउंड ईयरली है तो इसीलिए हमने चार से मल्टीप्लाई किया होता। कंपाउंड क्वार्टरली है, सॉरी ईयरली होता तो यही आंसर होता, हाफ ईयरली होता तो हम डबल कर देते। समझ गए? आई होप क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The SI accrued on an amount of forty thousand at, at the end of four year is twenty four thousand, यानी कि चालीस हजार जो है ना चौबीस हजार इंटरेस्ट दे रहा है। कितना दे रहा है? चालीस हजार, चौबीस हजार, यानी कि जो चालीस हजार रुपए इसने लगाए थे ना वो चौसठ हजार बन गया। समझ में आ रहा है? ये प्रिंसिपल था और ये क्या था, अमाउंट था। फॉर्मूला से भी कर सकते हो वैसे तो। What would be the CI accrued on the same amount at the same rate in the same period? है? अच्छा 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 अच्छा, सॉरी, ये क्वेश्चन ही गलत पढ़ लिया मैंने। ये क्या कह रहा है देखो, सिंपल इंटरेस्ट जो है ना चालीस हजार पे, चालीस हजार पे सिंपल इंटरेस्ट जो चार साल में है ना वो चौबीस हजार है। तो आपको आपसे पूछा है Compound Interest कितना होगा। तो एक बात बताओ, चार साल में सिंपल इंटरेस्ट कितना है, चौबीस हजार, इतना ही है ना। तो एक साल में कितना होगा, छह हजार। एक साल में कितना होगा, छह हजार, यही हो रहा है ना, छह हजार। तो बताओ रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हुआ, छह हजार।
चालीस का इंटू में हंड्रेड। तो देखो तीन जीरो से तीन जीरो, इससे कटा ये, ये कटा तीन, ये कटा पांच, पंद्रह परसेंट आ गया। कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ गया है? पंद्रह परसेंट आ गया। ठीक है, अब पंद्रह परसेंट के दर से चार साल का Compound Interest निकालना है। कैसे निकालोगे? चालीस हजार का पंद्रह परसेंट कितना होता है? छह हजार। बट ध्यान रखना यहाँ चार साल है, छह हजार, छह हजार और छह हजार, चार बार लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, डरना नहीं, कैलकुलेशन से नहीं डरना। पंद्रह परसेंट छह हजार का कितना? नौ सौ, अट्ठारह सौ, सत्ताईस सौ। समझ गए? समझ गया ना? अब देखो नौ सौ का पंद्रह परसेंट कितना होगा? पंद्रह इंटू में नौ, एक सौ पैंतीस। और यहां पे मैंने बोला था इसको तीन से करना है, तो एक सौ पैंतीस का पंद्रह परसेंट, सॉरी एक सौ पैंतीस का तीन, तेरह तिया उनतालीस, चार सौ पांच। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, एक सौ पैंतीस का पंद्रह परसेंट निकालना है। तो एक सौ पैंतीस का पंद्रह परसेंट कितना होगा? पंद्रह, तीस का पंद्रह परसेंट फोर पॉइंट फाइव और पांच का पंद्रह परसेंट पॉइंट सेवन फाइव। ऐड कर दो इसे, पांच चार नौ, उन्नीस पॉइंट टू फाइव, सॉरी बीस पॉइंट टू फाइव। कितना आ जाएगा? यहां पे आ जाएगा आपका बीस पॉइंट टू फाइव। अब इसको ऐड कर दो, छह चिक चौबीस हजार, सत्ताईस आठ पैंतालीस, नौ चौवन सौ, पांच सौ चालीस और बीस रुपए पच्चीस पैसे। इसको ऐड कर दो, ओके, इसको ऐड कर दो, चौबीस पाँच उनतीस, उनतीस हजार नौ सौ, चौबीस पाँच उनतीस हजार नौ सौ साठ रुपये पच्चीस पैसे, उनतीस हजार नौ सौ साठ रुपये पच्चीस पैसे। ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। क्लियर है? ऐसे करना होता है क्वेश्चन को। ठीक है, आई होप क्लियर होगा। ठीक है, अभी और भी क्वेश्चन है, अभी आठ क्वेश्चन और है। ठीक है, क्लास को क्या एंड करूँ? नहीं, अभी तो सैंतालीस मिनट ही हुआ है, कम से कम एक घंटे की क्लास तो होनी चाहिए। Rohit invested a certain amount at the rate of six percent per annum and obtains SI of eight seven three zero at the end of three year. देखो रोहित ने एक अमाउंट लगाया था किस रेट से? छह परसेंट के दर से, और सिंपल इंटरेस्ट उसको कितना मिला है? आठ हजार सात सौ तीस रुपए तीन साल के लिए। तो what amount of CI would be he obtain on the same amount at the same rate of interest for the end of two year? दो साल में कितना? देखो क्या कह रहा है, रोहित है, उसने कुछ पैसे लगाए, उसको तीन साल में कितना सिंपल इंटरेस्ट मिला? आठ हजार सात सौ तीस रुपए। आठ हजार सात सौ तीस रुपए कितने साल में? तीन साल में। तो एक साल में कितना मिलेगा? उनतीस सौ दस रुपए, ऑब्वियस ही बात है। और ये क्या है? ये छह परसेंट है। छह परसेंट किसका? प्रिंसिपल का। तो उनतीस सौ दस जो है वो एक्चुअली में छह परसेंट है, तो सौ की कितनी होगी? कर दो इसको, ये पचास, ये तीन, तीन नंबर सत्ताईस, तीन सत्ता इक्कीस, नौ सौ सत्ताईस इंटू में पचास कितना होता है? संतानवे, अड़तालीस सौ पचास।
अड़तालीस हजार पांच सौ, ठीक है, ये हमने निकाल दिया। फिर क्या निकला है ये, क्या निकला है ये, ये निकला है प्रिंसिपल, ध्यान रखना। हाँ, उनतीस सौ दस छह परसेंट है तो सौ परसेंट कितना होगा। अब हमें ना इस पे Compound Interest निकालना है छह परसेंट के हिसाब से, ध्यान रखना, दो साल के लिए, ठीक है। तो छह परसेंट इसका है कितना, पहला साल है उनतीस सौ दस, अरे ये तो बहुत आसान था, इसकी, इसकी जरूरत भी नहीं थी वैसे। उनतीस सौ दस, उनतीस सौ दस, उनतीस सौ दस का छह परसेंट निकाल दो। कैसे निकालोगे, छह परसेंट ऑफ तीस, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में से फाइव पॉइंट फोर घटा दो, एक सौ चौहत्तर पॉइंट छह ऐड कर दो इसे। कैसे किया मैंने, सिंपल उनतीस सौ दस का छह परसेंट निकाला, तो मैंने पहले तीन हजार का छह परसेंट निकाला, कितना आएगा एक सौ अस्सी, फिर नब्बे का छह परसेंट फाइव पॉइंट फोर घटा दिया मैंने, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका उनतीस उनतीस अंठावन, अंठावन सौ बीस, अंठावन सौ बीस, उनसठ सौ चौरानवे पॉइंट छह। In how many years rupees ten thousand will become thirteen thousand one hundred in at C I? कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन आया तो मैंने क्या बताया था इसमें, सिंपल आपको आ, क्या पूछा है, टाइम पूछा है। तो देखो दस हजार कितना था, एक लाख था, तीन दो पांच, पांच जीरो है ना भाई, हाँ पांच जीरो है, और कितना बन रहा है ये three three one zero zero. हमेशा इसको शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिखो, हजार है और ये तेरह सौ इकतीस है, ये किसी ना किसी का स्क्वायर क्यूब ऐसे ही बनेगा, किसी ना किसी का स्क्वायर बनेगा या क्यूब बनेगा। तो देखो तेरह सौ इकतीस हमें दिख रहा है कि क्या है, ग्यारह का क्यूब ना, और ये दस का क्यूब है। तो यानी कि ये जो जो भी पावर है, पावर जो है ना, ध्यान रखना, जो पावर है वो टाइम होता है, यानी टाइम कितना है, तीन साल है, और द, क्योंकि ये दस से ग्यारह हो रहा है तो एक दस का कितना परसेंट है, दस परसेंट, तो ये क्या है रेट दस परसेंट, जो एक्चुअली में क्वेश्चन में गिवन था। तो यहाँ पे देखो टाइम तीन साल निकल गया, कोई फॉर्मूला का यूज नहीं है, अब तक मैंने कहीं पे नहीं करवाया है, बट ऐसा नहीं है कि हम आगे भी नहीं करेंगे, करेंगे। फॉर्मूला अगर किसी ने, कोई गणितज्ञ ने कुछ बनाया है तो भैया बहुत इंपॉर्टेंट है। पानी पीते रहा करो। At what rate percent per annum of CI will rupees sixteen thousand amount to rupees eighteen fifty two in three year? देखो अगेन वही क्वेश्चन है, सोलह सौ कितना बन रहा है, अठारह सौ बावन रुपए बीस पैसे, ठीक है, इन थ्री ईयर। यानी किसी ने इसको हमेशा मैंने बोला था जैसे शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिखो, तो दो से कम करें, दो से कट, दो से कट हो जाएगा, तो ये आ जाएगा आठ सौ, और ये दो से कट करें तो दोनों में अठारह, छब्बीस पॉइंट एक दिख रहा है, ये आठ सौ है, ये नौ सौ इकसठ है। अगर मैं इसको ये कर दूं और इस पर एक जीरो लगा दूं, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? मैंने पॉइंट हटा के जीरो लगा दिया, ये तो कर ही सकते हैं ना भैया, ये कर सकते हैं। तो ये बीस का क्यूब है और ये इक्कीस का क्यूब है, बीस से इक्कीस हो रहा है, यानी one by twenty, one by twenty यानी पाँच परसेंट। रेट ही तो पूछा था आपसे।
आई होप क्लियर होगा। Find the sum of money which will amount rupees 260160 in 6 months at the rate of 8% per annum when the interest is compounded quarterly. देखो छह महीने पे कितना बन रहा है, छब्बीस हजार दस रुपए, ठीक है। तो बताओ वो प्रिंसिपल क्या है। देखो कितना आसान क्वेश्चन है, छह महीना था और कंपाउंडेड क्या था, क्वार्टरली है। क्वार्टरली में मैंने क्या कहा था, जो भी रेट बोले, रेट कितना है आपका आठ परसेंट ना, उसको हाफ कर दो, सॉरी वन फोर्थ कर दो, तो कितना जाएगा रेट, टू परसेंट। टाइम जो भी आएगा छह महीने है ना तो डबल कर दो, ट्वेल्व मंथ, यही था ना, सॉरी चार से कर दो मल्टीप्लाई, तो ट्वेंटी फोर मंथ, तो कितना आ जाएगा टू ईयर। अगर ये क्लियर है तो हो जाएगा, अगर ये क्लियर है तो हो जाएगा, ठीक है। यानी दो परसेंट के दर से टाइम कितना है, दो साल, तो दो परसेंट का मतलब क्या हुआ कि सौ रुपए जो है कितने बन रहे हैं, एक सौ दो रुपए, यानी पचास रुपए जो है ना वो कितना बन रहा है, इक्यावन रुपए। पचास रुपए कितना बन रहा है, इक्यावन रुपए। तो क्योंकि दो साल है तो हम क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। तो दो साल में जो पच्चीस सौ रुपए है ना वो कितना बन जाएगा, इक्यावन का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस जीरो वन छब्बीस सौ एक, कितना बन जाएगा, छब्बीस सौ एक दो साल में। ओके, अगर आप पच्चीस सौ रुपए इन्वेस्ट करो दो परसेंट के हिसाब से दो साल के लिए, तो वो कितना बन जाएगा, छब्बीस सौ एक रुपए। लेकिन क्वेश्चन में क्या दे रखा है, छब्बीस हजार दस, अमाउंट कितना दे रखा है, छब्बीस हजार दस, ये किसकी वैल्यू है, छब्बीस सौ एक की, चाहिए किसकी, पच्चीस सौ की। कर दो इसको मल्टीप्लाई, पच्चीस हजार आ जाएगा आंसर। देख रहे हो कितना आसान है। अभी सोचो ऐसे हम अस्सी नब्बे क्वेश्चंस करने वाले हैं, मेरे साथ साथ करते रहो, सब समझ में आ जाएगा। If the CI on a certain sum at rupees 16 2 by 3% for 3 year is 1270, find the SI on the same sum at the same rate for the same period. देखो कितना आसान है। 16 2 by 3 का मतलब क्या है, वन बाई सिक्स, वन बाई सिक्स ना, यानी कि छह से सात, छह से सात। तो कुल मिला के अगर Compound Interest देखा जाए तो क्या हो जाएगा तीन साल में, छह का क्यूब सात का क्यूब, यानी दो सौ सोलह रुपए जो है वो सात का क्यूब कितना बन जाएगा, तीन सौ तैंतालीस रुपए। क्लियर है, दो सौ सोलह कितना बन जाएगा, तीन सौ तैंतालीस रुपए। तो बताओ कितना Compound Interest आया, एक सौ सत्ताईस रुपए। ध्यान रखना ये Compound Interest है, ये Compound Interest है, ये क्या है, सीआई है, ये सीआई है। अब हमारे पास दो तरीके हैं कि पहले प्रिंसिपल निकालो, ठीक है, यहां से आप प्रिंसिपल निकाल सकते हो। सिंपल देखो कैसे, बारह सौ सत्तर जो है ना वो एक सौ सत्ताईस की वैल्यू है, ठीक है। तो बताओ किसकी चाहिए आपको, प्रिंसिपल की चाहिए तो दो सौ सोलह की बताओ कितनी है, तो यहां से आपका इक्कीस सौ साठ आ जाएगा, ठीक है। ये आपका प्रिंसिपल आ गया है, ये क्या आया है, ये प्रिंसिपल आया है इक्कीस सौ साठ रुपए और थ्री ईयर। हाँ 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 ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ इक्कीस सौ साठ रुपए क्या आया है, ये प्रिंसिपल आया है। बट आपसे प्रिंसिपल नहीं पूछा गया था, आपसे क्या पूछा था, same rate for the same period, SI पूछा था, सिंपल इंटरेस्ट। तो अब आप क्या करोगे, इक्कीस सौ साठ का तीन साल सिक्सटीन टू बाई थ्री यानी वन बाई सिक्स इंटू में थ्री, एक हजार अस्सी रुपए। एक तरीका तो ये था निकालना, एक तरीका ये था, हालांकि ये भी फास्ट है, लेकिन मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूं। देखो कैसे निकाल सकते हो इसको और फास्ट। देखो अभी तक देखें तो प्रिंसिपल 216 है, अमाउंट 343 है और Compound Interest 127 रुपए, ये हमारे अकॉर्डिंग है। सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा बताओ? 216, 216 का वन सिक्स्थ, 216 का वन सिक्स्थ ही तो होगा ना, 216 का वन सिक्स्थ। क्यों? क्योंकि एक साल का सिक्स टू बाई थ्री है और तीन साल में है तो उसको तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो 108 रुपए। कितना? 108 रुपए। यानी कि हमारे अकॉर्डिंग प्रिंसिपल है ये, अमाउंट है ये, Compound Interest है ये, और 108 क्या है? सिंपल इंटरेस्ट है। अब देखो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 1270 है क्या अमाउंट, हमारे अकॉर्डिंग 1270 किसकी वैल्यू, सॉरी Compound Interest, तो 127 किसकी वैल्यू है, 1270 किसकी वैल्यू है, 127 की, चाहिए किसकी, 108 की। देख रहे हो कैलकुलेशन थोड़ा और फास्ट हो जाएगा, और मैं चाहूंगा कि आप इस तरीके से करो, ठीक है। 1080, आई होप क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक आदमी है, उसने चार हजार रुपए इन्वेस्ट किए हैं तीन साल के लिए at compound interest. After one year the money amounts to rupees four three zero, what will be the amount due at the end of three year. देखो कितना है, चार हजार रुपए लगाए तीन साल के लिए, लेकिन एक साल बाद तैंतालीस सौ बीस रुपए हो गए, यानी कि तीन सौ बीस रुपए कमाए गए एक साल में। बताओ चार हजार का तीन सौ बीस कितना परसेंट है? पहले तो परसेंटेज निकालो, आठ परसेंट। कितना? आठ परसेंट। अब बताओ आठ परसेंट के हिसाब से तीन साल में कितना बनेगा? तो चार हजार का आठ परसेंट तीन सौ बीस, पहले साल भी, दूसरे साल भी और तीसरे साल भी। अब तीन सौ बीस का आठ परसेंट तो आठ दिया चौबीस, सोलह, पच्चीस पॉइंट छह, पचास पॉइंट इक्यावन पॉइंट दो। अब यहां पे पच्चीस पॉइंट छह का आठ परसेंट निकाल दो, पच्चीस पॉइंट छह का आठ परसेंट कैसे निकालोगे? पच्चीस पॉइंट छह का आठ परसेंट, दस का आठ परसेंट पॉइंट एट, सोलह दो, पच्चीस का आठ परसेंट दो होता है, ठीक है, और पॉइंट सिक्स, सिक्स का आठ परसेंट जीरो फोर एट होगा, पॉइंट जीरो फोर एट, तो ये आ जाएगा आपका टू पॉइंट जीरो फोर एट, छः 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 नहीं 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 फोर पॉइंट फोर एट आएगा, ठीक है। सो ये आ जाएगा आपका यहाँ पे पच्चीस पॉइंट छः का जब निकालोगे ना आठ परसेंट, ठीक है, तो वो आ जाएगा आपका टू पॉइंट फोर एट। कितना आ जाएगा? टू पॉइंट फोर एट। ओके, अब इसको ऐड कर दो तो कितना आ रहा है, छः दो आठ तीन तीन नौ सौ साठ, ये आ जाएगा इक्यावन पच्चीस छिहत्तर सतत छिहत्तर पॉइंट आठ और ये टू पॉइंट फोर एट, ठीक है। तो नौ सौ साठ चालीस एक हजार छत्तीस दो अड़तीस ये आ जाएगा एक हज़ार उनतालीस पॉइंट टू एट, ठीक है। आज हमने काफी क्वेश्चंस किए हैं, प्लस माइनस में हो सकता है इधर उधर हो गया हो। There is sixty percent increase in an amount in six year at C I. देखो सिंपल इंटरेस्ट पे साठ परसेंट होता है छह साल में, तो बताओ एक साल में कितना, दस परसेंट, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट तो यहीं से आ गया दस परसेंट। तो आप पूछा है कि Compound Interest क्या होगा बारह हजार का तीन साल में सेम रेट, तो बारह हजार का दस परसेंट कितना होता है, बारह सौ, बारह सौ, बारह सौ, बारह सौ का दस परसेंट एक सौ बीस, दो सौ चालीस और अगेन बारह, तो छत्तीस सौ प्लस में तीन सौ साठ प्लस में बारह, तो छत्तीस तीन उनतालीस सौ बहत्तर रुपए। ओके, निकाल लोगे ये तो, ठीक है। अगर गलत भी निकला होगा तो भी तुम सही कर लोगे, ठीक है, तरीका सीख गए हो। ओके हाँ, तो थैंक यू. ओके, आज की क्लास में इतना ही था, तो यार ऊपर है कुछ, इतना ही था। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आज आ, की क्लास थोड़ी लंबी चली गई, अंठावन मिनट की हुई है यार, आदत नहीं है ना, प्रोफेशनल थोड़ी ना है हम लोग, प्रोफेशनल होते तो दो दो घंटा पढ़ा देते, ठीक है। लेकिन वही लाइव क्लास है नहीं, मैं जो पढ़ाता हूँ ना, मैं बिल्कुल नॉन स्टॉप पढ़ाता हूँ, ठीक है। मुझे मतलब पढ़ाना होता है, बीच में वो होता है ना हंसी मजाक, कमेंट पढ़ना, ये वो ये वो, मुझे लगता है कि ना उसके लिए एक अलग लाइफ है। आप जिस एज में हो ना, आपको बहुत लोग बोलेंगे कि फन करते हुए करो, ये करते हुए करो, ठीक है। क्लासेस ध्यान रखना, क्लासेस मजे के लिए नहीं होता है। मैं एक ऐड आया था कहीं पे, ठीक है, मतलब वीडियो खत्म हो चुकी है, क्लास खत्म हो चुकी है, आप चाहो तो जा सकते हो। एक छोटी सी बा, बात बता देता हूँ मैं आपको, ठीक है। सो एक ऐड आया था कि एक टीचर को ना जॉब से निकाला गया था। क्यों निकाला गया था? ऐड क्या आया था, मतलब वो एक्चुअली जगह आया था क्योंकि वो ना टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट नहीं कर पा रहे थे। और आप मानोगे नहीं कि वो सरकारी स्कूल में पढ़ाता था और उसने अपने गांव में, उसी के गांव में पोस्टिंग थी, उसके गांव से सात या आठ बंदे ने आईआईटी निकाला था, सब उसी से पढ़े हुए थे। सोचो, जिस बंदे ने सात आईआईटीएन दिए हो या सात या आठ आईआईटीएन दिया हो, आप उसको इस चीज के लिए निकाल रहे हो क्योंकि वो टेक्नोलॉजी फ्रेंडली नहीं है या फिर वो पढ़ाते वक्त फन नहीं कर पाता है। भैया क्यों करना फन यार, फन करने के लिए आपके पास दोस्त है, टीचरों के साथ क्यों फन करना, पढ़ाई करो ना यार सिर्फ। दे, देखो बहुत बहुत प्योर है टीचिंग जो है ना, टीचिंग प्रोफेशन बहुत प्योर है, ठीक है। हम लोग दोस्त है बट दोस्त, हम लोग दोस्तों की तरह है बट हम दोस्त नहीं है, ठीक है। क्लास में ना क्लास का माहौल रहना चाहिए, थोड़ा बहुत हंसी मजाक चलता है नो डाउट, जैसे मैं करता हूँ, ठीक है, क्लासेस में, ठीक है। लेकिन सिर्फ बातें करूं, मैं बताऊं कि मेरे टी शर्ट का प्राइस क्या है मेरा, ठीक है, मैं घर पे क्या क्या करता हूं, वो सब फालतू है। क्या करोगे मेरे बारे में जान के, नौकरी लो ना, मेरे को प्राइवेसी चाहिए, हमें हमारे उसमें रहने दो, नौकरी लो, पढ़ाई करो, बस। एक टीचर से ना तुम्हें उतना ही रिश्ता होना चाहिए, ठीक है, उतना ही। हाँ मतलब इंस्टाग्राम वगैरह देखा करो, देखो अच्छा लगता है जानने में कि आ, क्या कर रहे हैं। मैं खुद करता था, मैं अपने टीचरों को फॉलो किया करता था, ठीक है, आप भी करो, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा ना पढ़ाई को कंसंट्रेट करके, अगर कोई क्लास कहीं से आप पढ़ रहे हो, मैं ही नहीं बहुत सारे यूट्यूब चैनल आप फॉलो करते होंगे, कोई भी यूट्यूब में कोई भी टीचर अगर आपको लग रहा है कि आपका टाइम बहुत ज्यादा वेस्ट कर रहा है वीडियो में, अगर वो एक घंटे की वीडियो में साठ मिनट की वीडियो में पचास मिनट नहीं पढ़ाता है, बावन मिनट नहीं पढ़ाता है, छोड़ दो, ठीक है, छोड़ दो, आज की क्लास से मत छोड़ना यार, कल परसों भी देख लो, मैं रोज नहीं करता ऐसी बातें, मुझे मत छोड़ना प्लीज भगवान के लिए, ठीक है। बट इन चीजों को ध्यान रखो कि भैया अपना टाइम खराब मत करो, ठीक है, पढ़ाई करो, अच्छे से पढ़ाई करो, ठीक है। तो जय हिंद, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो। ओके, बंद कर रहा हूं मैं।